Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा 2022-23 कक्षा बारहवीं विषय हिंदी का महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो पर बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ कुटुम्ब ऐप पर मिलेगा। कुटुम्ब ऐप को कैसे डाउनलोड करना है तो प्ले स्टोर पर सर्च करना है कुटुम्ब ऐप, या तो लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वहां से भी आप लिंक को टैप करके कुटुम्ब ऐप को डाउनलोड कर पाएंगे और डायरेक्ट आप कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं। पूर्णांक रहेगा 80 अंकों का, तीन घंटे का पेपर है। सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। प्रश्न पत्र के प्रश्नों को तीन खंडों क, ख और ग में विभक्त किया गया है। प्रश्न क्रमांक दो जिनमें आपका सोलह अंक निर्धारित है। खंड ख में पांच प्रश्न है जिसके चार प्रश्नों में विकल्प दिए गए हैं। इस खंड में कुल बीस अंकों का प्रश्न रहेगा। खंड ग पर आरओ से बत्तीस अंक, वृत्तांश से बारह अंकों का प्रश्न रहेगा। तो किस तरह से प्रश्न आएंगे इसके बारे में आपको बात कर लेते हैं। अधोलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिखना है। यह संतोष और गर्व की बात है कि देश वैज्ञानिक और औद्योगिक क्षेत्र में प्रगति कर रहा है, विश्व के समृद्ध अर्थव्यवस्था वाले देशों से टक्कर ले रहा है, उनमें से आगे निकल रहा है। किंतु इस प्रगति के उजले पहलू के साथ एक धुंधला पहलू भी है जिससे हम छुटकारा चाहते हैं, वह है नैतिकता का पहलू। तो यहाँ पर देखते हैं देशवासियों के लिए गर्व का बात क्या है। तो यहाँ पर आप पहले ही लाइन पर इसको आप लिख देंगे, देशवासियों के लिए गर्व की बात है कि देश वैज्ञानिक और औद्योगिक क्षेत्र में प्रगति कर रहा है। तो ये पहले का देश की आशातीत प्रगति से धुंधला पक्ष क्या है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है धुंधला पहलू भी है जिससे हम छुटकारा चाहते हैं, वह है आपका नैतिकता की पहलू। नैतिक चरित्र से लेखक का क्या आशय है इसके बारे में आपको उत्तर करना है। तो यदि हमारे हृदय में सत्य, ईमानदारी, कर्तव्यनिष्ठ और मानवीय भावनाएं हैं, यही है आपका नैतिक चरित्र। इस तरह से आपको उत्तर कर लेना। जो इसका शीर्षक रहेगा आपका नैतिकता रहेगा।
इस तरह से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। आपको सिर्फ इसको अच्छे से एक बार समझना है, समझने के बाद आपको सारे उत्तर मिल जाएंगे। पहला प्रश्न, देशवासियों के लिए गर्व की बात क्या है? देश की आशातीत प्रगति से जुड़ा धुंधला पक्ष क्या है? नैतिकता मरी नहीं है, पक्ष या विपक्ष में अपना विचार लिखिए। इसका उत्तर आपको कुटुंब ऐप पर मिलेगा, तो कुटुंब ऐप को डाउनलोड कर लेना है और परीक्षा की संपूर्ण तैयारी आपको वहां पर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको जो भी है वहीं पर आपको मिलेगा। दो लिखित अपठित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर इन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखे। जब भी भूख से लड़ने कोई खड़ा हो जाता है, सुंदर दिखने लगता है, झटपटा बाज फन उठाए सांप, दो पैरों पर खड़ी कांटों से नन्ही पत्तियां खाती बकरी, दबे पांव झाड़ियों में चलता चीता, डाल पर उल्टा लटक फल कुतरता तोता, या इन सब की आदमी होता। जब भी भूख से लड़ने कोई खड़ा हो जाता, सुंदर दिखने लगता है। बाज तथा सांप में कवि को क्या सौंदर्य नजर आता है? ये प्रत्येक प्रश्न आपको एक एक अंक का रहेगा। इन सब की जगह आदमी होता, इस पंक्ति का तात्पर्य आपको भावार्थ पहले इसका समझ में आना चाहिए पूरी तरह से। आप इसके बाद इस प्रश्नों का उत्तर करेंगे। कवि भूख से लड़ने को किस प्रकार देखता है और इसका शीर्षक आपको करना है। किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखने के लिए आएगा, सारगर्भित निबंध लिखना है, पांच अंकों का रहेगा। तो सबसे पहला यहाँ पर टॉपिक दिया गया, क्यों ना करे परहेज हम पॉलीथीन से, मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगा। नया टॉपिक आपको पूछे जाते हैं। वृक्ष धरा के आभूषण, खेलकूद और स्वास्थ्य, सत्संगति का महत्व, किसी एक टॉपिक को आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। चौथा प्रश्न रहेगा आपका आवेदन पत्र। किसी दैनिक समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखिए जिसमें जगह जगह आवारा घूमने वाले पशुओं की समस्या की ओर जनता और संबद्ध अधिकारियों का ध्यान खींचा गया हो। अपने प्राचार्य को एक पत्र लिखिए जिसमें आपके सहपाठी अशोक चौधरी द्वारा लॉकडाउन की अवधि में प्रशंसनीय कार्य के लिए उन्हें सम्मानित किए जाने के लिए अनुरोध किया गया हो। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका आवेदन पत्र। उसके बाद है आपके चार अंकों का पत्रकारिता से प्रश्न रहेंगे, एक एक अंक वाला रहेगा। फ्रीलांसर पत्रकारिता किसे कहते हैं, फोटो पत्रकारिता या पित्त पत्रकारिता का महत्व बताइए, संचार से आप क्या समझते हैं, संपादक के प्रमुख कार्य कौन कौन से। तो एक एक अंक वाले चार प्रश्न होगा।
कहानी के किन्हीं तीन तत्वों को समझाइए, ये तीन अंकों का कहानी पर, नाटक पर आपको प्रश्न आएंगे। देखिए आप नाटक जैसे ही बोला मैंने, कहानी और नाटक। उसके बाद है आपका एक फीचर आलेख लिखने के लिए आएगा, बड़े शहरों के जीवन की चुनौतियां विषय पर आलेख लिखिए, तीन अंकों का प्रश्न रहेगा। चार तीन सात आपके दस नंबर के प्रश्न आपके इसी पर आधारित प्रश्न होंगे। बड़े शहर की चुनौतियां, जीवन की चुनौतियों पर आपको आलेख लिखना है। खाद्य पदार्थों में मिलावट की समस्या पर फीचर लिखना है, ये तीन अंकों का रहेगा। यहाँ से फिर खंड ग, आरोह और वितान से आपको प्रश्न रहेगा। निम्नलिखित काव्यांशों पर आधारित प्रश्नों के उत्तर अपने शब्दों में लिखना है। जैसे आपको पद्यांश दिया है, काव्यांश दिया है, तो इसके भावार्थ को आपको पहले समझना होगा। किसबी किसान कुल बनिक भिखारी भाट, चाकर चपट चोर चोर चटकी से लेकर आपको यहाँ तक पूरा आगी पेट की। उपरोक्त छंद में कवि ने समाज के किन किन लोगों का वर्णन किया गया, तो आपको पहले ही लाइन पर इसका उत्तर दिख रहा है। पेट की आग बुझाने के लिए लोग क्या करते हैं। उसके बाद है पेट की आग की भयानकता उन्हें किस कृत्य के लिए मजबूर कर देती है। तो आपको यहाँ पर ये चीज़ें आपको समझ में आ रहा होगा, इसका भावार्थ आप समझ जाएंगे तो इसका उत्तर भी आपको बन जाएगा। बात करते हैं आपकी अगले प्रश्न, काव्यांश फिर से आपको दिया गया, दो प्रश्न रहेंगे चार अंकों का। पहला वाला रहेगा आपका दो प्रश्न, तीन प्रश्न रहेंगे दो दो अंक वाले। इसके बाद नभ में पाती बंधे बगुले के पंख चुराए लिए जाती वे मेरी आंखें, कजरा श्री बादलों की छाई नभ छाया, तैरती सांझ की सतेज श्वेत काया। पाती बंधे बगुले का सौंदर्य करना है, इसका सौंदर्य किस तरह से हुआ है, बगुलों के पंख के शिल्प सौंदर्य को स्पष्ट कीजिए। इस तरह से आपके प्रश्न रहेंगे। उसके बाद दसवां का पहला है, कविता के बहाने बताइए कि सब घर एक कर देने के मायने क्या है। उसके बाद है आपका अगला प्रश्न, उषा कविता के आधार पर उस जादू को स्पष्ट कीजिए जो सूर्योदय के साथ टूट जाता है। तो इस तरह से आपको प्रश्न छः अंकों का रहेगा, एक प्रश्न यहाँ पर तीन तीन अंकों का रहेगा। इसी पैटर्न के आधार पर आपको तैयार करना है। फिर है आपका गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों का उत्तर देना है। हम आज देश के लिए क्या करते हैं, मांगे हर क्षेत्र में बड़ी बड़ी है, पर त्याग का कहीं नामो निशान नहीं है, आखिर कब बदलेगी यह स्थिति। तो ये आप गद्यांश को आप आसानी से कर सकते हैं, गद्यांश का उत्तर आपको मिल जाता है। देश के नागरिकों के चरित्र में किस गुण का अभाव है, हम किस बात के लिए दूसरों की आलोचना करते हैं। तीसरा है, हम आज देश के लिए करते क्या हैं। मांगे हर क्षेत्र में बड़ी बड़ी है। कथन के द्वारा लेखक देशवासियों की किस मानसिकता पर व्यंग्य कर रहा है। ये क्वेश्चन है आपके छः अंकों का रहेगा। इसी तरह से आपको समझ में आ रहा होगा कि अब हिंदी में हमको क्या तैयार करना है। फिर आपका निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न परचेसिंग पावर, ये प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। परचेसिंग पावर क्या होता है। चार्ली की फिल्में की चार विशेषताएं लिखिए। लुट्टन पहलवान ने ऐसा क्यों कहा होगा कि मेरा गुरु पहलवान नहीं यही ढोल है। तीन अंकों का प्रश्न है। आदर्श निबंध की विशेषताएं लिखिए, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसके बाद आपका आएगा चार अंकों का प्रश्न, सिल्वर वेडिंग कहानी के आधार पर पीढ़ियों के अंतरालों के कारणों पर प्रकाश डालिए। क्या इस अंतराल में कुछ पाटा जा सकता है, कैसे स्पष्ट कीजिए। सिल्वर वेडिंग कहानी, इस पाठ से आपका प्रश्न बनता है। सिल्वर वेडिंग कहानी के आधार पर यशोधर बाबू के व्यक्तित्व की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। चौदहवा का क है आपका मोहनजोदड़ो का अनूठा नगर नियोजन आधुनिक नगर नियोजन के प्रतिमान नगरों से बेहतर है क्यों, उदाहरणों द्वारा स्पष्ट कीजिए। जाति प्रथा को श्रम विभाजन का एक रूप मानने के पीछे डॉक्टर अंबेडकर के क्या तर्क है, तो ये आपने देखा होगा पुराने सालों के पेपर में ये पूछा गया है। उसके बाद है आपका जूझ कहानी आधुनिक किशोर किशोरियों को किन जीवन मूल्यों की प्रेरणा दे सकती है, लिखिए। एन की डायरी से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। एन की डायरी अगर एक ऐतिहासिक दौर का जीवन दस्तावेज है तो साथ ही उसके निजी सुख दुख और भावात्मक उथल पुथल का भी इन पृष्ठों में दोनों का फर्क मिट गया है। इस कथन पर विचार करते हुए अपनी सहमति या असहमति तर्कपूर्वक व्यक्त करें। तो चौदह प्रश्न रहेंगे, आपको इसी आधार पर करना है तैयारी। और भी क्वेश्चंस है जो आपको अगले वीडियो पर बताया जाएगा। Thank you so much. और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और कुटुम्ब ऐप को डाउनलोड कर लो। धन्यवाद।